हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। आज हमारे सामने है MG Astor और आप देख रहे हैं इसका ब्लैक कलर। इसके फाइव कलर और अवेलेबल हैं। ये सिर्फ पेट्रोल में आती है। इसकी जो रेंज है ex showroom price ten lakh से शुरू होता है और टॉप वेरिएंट के जो प्राइस है वो सत्रह लाख है। और आप देख रहे हैं टॉप मॉडल शार्प टर्बो। इसका जेड एस ई वी करके इसका एक इलेक्ट्रिक वेरिएंट भी आता है जिसकी कीमत शुरू होती है 21 लाख से। और ये इंडिया की पहली ऐसी कार है जिसमें पर्सनल एआई असिस्टेंट आता है जो आपको जोक्स, न्यूज़ और कार कंट्रोल और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको देता है। और अगर इसकी सर्विस कॉस्ट की बात करें तो MG बोलती है कि 47 पैसा पर किलोमीटर आपको इस पर चार्ज या खर्चा आएगा सर्विस पे। और पेट्रोल में इसमें आपको दो वेरिएंट देखने को मिलेंगे। एक देखने को मिलेगा जिसमें तेरह सौ उनपचास सीसी का inline three cylinder B S six two twenty turbo engine देखने को मिलेगा। और दूसरा में आपको चौदह सौ अट्ठानबे सीसी का inline four cylinder B S six V T I tech engine आपको देखने को मिलेगा। और जो इनके फाइव कलर ऑप्शन है इसमें आपको मिल जाएंगे spice, orange, silver, red, black और वाइट कलर देखने को मिलेगा। बेसिकली ये फोर वेरिएंट आपको इसमें मिलेंगे। पहला वेरिएंट है इसका स्टाइल, सुपर और स्मार्ट और शार्प। ये आपको फोर वेरिएंट में देखने को मिलेगी। अगर डायमेंशन की बात करें तो इसकी जो लेंथ है वो four three two three M M है और विड्थ की बात करें तो वन एट ज़ीरो नाइन इसकी आपको विड्थ दिख जाएगी और जो हाइट है वो आपको मिलेगी इसमें one six five zero M M इसकी आपको हाइट देखने को मिलेगी। और आ, अगर ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो ये 190 एम एम इसकी ग्राउंड क्लियरेंस आपको देखने को मिलेगी, जो कि फॉक्सवैगन की टैगुन के अप्रॉक्स आप इसको कह सकते हैं, आ, क्योंकि जो टैगुन है उसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो 188 एम एम है। और इसके सबसे ज़्यादा इसके बेस वेरिएंट की बहुत ज़्यादा अभी डिमांड है। और गाइस आप कर लेते हैं इसकी कुछ फीचर्स की बात।
चलिए शुरू करते हैं। तो ये MG ZS Astor का BLACK COLOUR है। इसमें आपको मिल जाएंगे fully LED Hawkeye headlamp with D R Ls. इसमें नाइन क्रिस्टल डायमंड एलिमेंट देखने को मिल जाएंगे आपको। और नीचे की बात करें तो इसमें आपको मिल जाएगा फॉग लैंप कॉर्नर असिस्ट के साथ। और यहाँ पर देखने को मिल जाएगा आपको बोल्ड सेल्टियल ग्रिल, जो कि इसको एक शानदार लुक देती है। और यहाँ पर मिल जाएगा MG का लोगो, नीचे उसके फ्रंट कैमरा, और ये है नीचे स्किड प्लेट मिल जाएगी आपको। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा स्टाइलिश डिजाइन में फ्रंट बोनट। और ये है रेन सेंसिंग वाइपर मिल जाएंगे आपको। और अगर इसके साइड व्यूज की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 17 इंच का टर्बन एलॉय, जिसमें आपको सेंटर में मिल जाएगी MG की लोगो और अंदर देखने को मिलेगा डिस्क ब्रेक। और यहाँ पर कुछ बैजिंग देखने को मिलेगी फ्रंट में। यहाँ पर ब्रिट की आपको बैजिंग देखने को मिलेगी। और अगर इसके आउटसाइड मिरर की बात करें तो इसमें एलईडी टर्न इंडिकेटर के साथ ये आपको देखने को मिलेगा। और हैंडल में आपको क्रोम फिनिश देखने को मिलेगी ड्राइवर साइड और पैसेंजर साइड दोनों में। कुछ इस तरीके का दिखेगा इसका डोर हैंडल। और टैंक की बात करें तो ये 45 लीटर का टैंक है। और यह है रियर टायर, जिसमें आपको डिस्क देखने को मिल जाएगा। तो अब चलते हैं इसकी रियर साइड। तो कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा आपको रियर व्यू। और ये है इसका एलईडी टेल लैंप।
जो जलने के बाद कुछ इस तरीके का इसका लुक दिखेगा। तो जलने के बाद बहुत स्टाइलिश लगता है इसका रियर व्यू। और यहाँ पर देखने को मिल जाएगी MG का लोगो और नीचे एस्टर की बैजिंग और ऊपर मिल जाएगा आपको रियर वाइपर। यहाँ पर नीचे मिल जाएगी आपको जीएस की बैजिंग और यहाँ पर मिल जाएगा क्रोम फिनिश आर्टिफिशियल एग्जॉस्ट और नंबर प्लेट के लिए कुछ स्पेस, बैक कैमरा और यहाँ पर मिल जाएगा आपको टू रियर सेंसर और एग्जॉस्ट। तो अब चलते हैं पैसेंजर साइज। तो ये कुछ इस तरीके का आपको डोर देखने को मिलेगा, जो कि एक सिंगल टोन में आपको देखने को मिलेगा। और डोर में आपको स्टेन क्रोम हाइलाइट्स हैंडल्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर नीचे सॉफ्ट टच देखने को आपको मिलेगा। और यहाँ पर कुछ स्पेस देखने को मिल जाएगा। और ये है पावर विंडो के बटन। नीचे मिल जाएगा बोतल होल्डर और स्पीकर देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको मिल जाएगी leather seats upholstery with stitching details के साथ देखने को मिलेगी। और यहाँ पर आपको थ्री हेडरेस्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। तो चलते हैं अंदर। तो यहाँ पर मिल जाएगा आपको आर्म रेस्ट और यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे टू कप होल्डर। और यहाँ पर आ, सीट के पीछे आपको कुछ स्पेस देखने को मिल जाएगा।
तो कुछ इस तरीके का दिखेगा आपको डैशबोर्ड। और ये जो डैशबोर्ड है ये सॉफ्ट टच में आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे टू एसी वेंट और टू यूएसबी पोर्ट। और यहाँ पर आ, आपको देखने को मिलेगा हैंडल बार और राइट साइड में भी देखने को मिल जाएगा। तो अब चलते हैं ड्राइवर साइड। और यहाँ पर डोर हैंडल में क्रोम फिनिश आपको देखने को मिलेगी। तो कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा आपको ड्राइवर साइड डोर। इसमें one touch auto down power window देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको हैंडल डोर पर स्टेन क्रोम की हाईलाइटिंग देखने को मिलेगी। यहाँ पर लॉक अनलॉक का बटन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा हार्ड प्लास्टिक आपको देखने को मिलेगा और नीचे मिल जाएंगे पावर विंडो के कंट्रोल। यहाँ पर कुछ स्पेस, नीचे मिल जाएगा आपको बोतल होल्डर और स्पीकर देखने को मिलेगा। और ये है six way power adjustable driver seats और ये है leather seats upholstery with stitching details. तो अब चलते हैं अंदर। और ये है लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील। यहाँ पर मिल जाएगा MG का लोगो। लेफ्ट साइड आपको देखने को मिलेगा फ़ोन और वॉल्यूम अप एंड डाउन के कंट्रोल और कुछ इंफोमेंट सिस्टम के कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे। राइट साइड आपको देखने को मिल जाएगा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और वॉइस कमांड के कंट्रोल। और ये है एसी वेंट और ये है हेडलाइट्स के कंट्रोल और ये है वाइपर के कंट्रोल्स। और कुछ इस तरीके का आपको डैशबोर्ड देखे, देखने को मिलेगा जो कि सॉफ्ट टच में आपको मिलेगा।
और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ब्रिट की बैजिंग और एसी वेंट देखने को मिलेगा और इसी के नीचे ग्लोब बॉक्स जिसमें कुछ इतना स्पेस देखने को आपको मिलेगा। और ये है एसी वेंट और ये है पर्सनल एआई असिस्टेंट और ये मिल जाएगा डे नाइट मिरर और यहाँ पर मिल जाएगा वैनिटी मिरर और ये मिल जाएगा ड्राइवर साइड वैनिटी मिरर।
और यहाँ पर मिल जाएगा 10.11 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम
Today's weather is sunny, 31.1 degrees, in cool choice.
और उसके नीचे इंफोटेनमेंट सिस्टम के कंट्रोल और वॉल्यूम अप एंड डाउन के कंट्रोल। और ये है ऑटोमेटिक एसी जो कि ये पीएम 2.5 एसी फ़िल्टर के साथ देखने को मिलेगा। नीचे 12 वोल्ट का चार्जर और टू यूएसबी पोर्ट। और यहाँ पर देखने को मिलेगा hill descent control, traction control, 360 कैमरे का बटन। और ये है सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन। और ये मिल जाएगा आपको electric parking brake auto hold button के साथ। यहाँ पर टू कप होल्डर और ये है आर्म रेस्ट और इसके नीचे कुछ स्पेस आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं पैसेंजर साइड के एयरबैग्स की इंफॉर्मेशन और ये है रीडिंग लाइट और ये है पैनोरामिक सनरूफ के कंट्रोल और ये मिल जाएगा आपको पैनोरामिक सनरूफ। और ये है सेवन इंच का fully digital LCD instrument cluster जो कि fuel level, coolant temperature, speed, RPM और टायर प्रेशर जैसी कई इंफॉर्मेशन बताएगा।
Your car.
और कुछ इस तरीके का दिखेगा एआई असिस्टेंट और इंजन स्टॉप, स्टार्ट और स्टॉप का बटन। और ये है थ्री सिक्सटी व्यू। तो अब चलते हैं रियर साइड और करते हैं बूट ओपन और देखते हैं कितना स्पेस MG देती है एस्टर पे। तो करते हैं बूट ओपन। तो यहाँ पर आपको 359 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिल जाएगा। अगर रियल की, रियर की सीट फोल्ड कर दें तो 1187 लीटर का बूट स्पेस बन जाएगा। और यहाँ नीचे कुछ स्पेस देखने को मिलेगा, जिसमें आपको 16 इंच का स्पेयर व्हील मिलेगा और टूल किट देखने को मिलेगी। और करते हैं बूट को बंद। तो अब चलते हैं फ्रंट साइड और करते हैं बोनट को ओपन। तो यहाँ से बोनट ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा तेरह सौ सीसी का three cylinder two twenty turbo engine देखने को आपको मिलेगा, जो कि 220 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट कर देगा, जो कि आपको 14 का एवरेज अप्रॉक्स दे देगा। तो कैसी लगी है आपको ये गाड़ी, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you for watching this video.